स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा चार से पाँच की गणित की कार्यपुस्तिका का आंकलन नंबर दस और कार्यपत्रक नंबर इकतीस एक ही वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न नंबर एक से। दी गई संख्याओं को जोड़ना है। इक्कीस प्लस बत्तीस, तिरपन, पचपन प्लस पैंतालीस, सौ, दो सौ पचहत्तर प्लस पंद्रह, दो सौ नब्बे, एक सौ चालीस प्लस बत्तीस, एक सौ बहत्तर। अब दी गई संख्याओं को घटाना है। अट्ठासी में से साठ गए अट्ठाईस, तिरसठ में से अड़तीस गए पच्चीस, सात सौ चौहत्तर में से दो सौ इक्यासी, चार सौ तिरपन, तिरानवे, सॉरी, फोर नाइन्टी थ्री, पाँच सौ बासठ में से चार सौ तैंतालीस, तीन सौ उन्नीस। अगला है खाली बॉक्स में उचित संख्या लिखनी है। पहले वाले बॉक्स में पच्चीस लिखेंगे, अगली में तिहत्तर, अगली में तिहत्तर, घ में तीन सौ चालीस हो जाएगा और ड में दो सौ चार। अगला है हल करना है, पहले वाले बॉक्स में पाँच, फिर दो और नीचे आठ। फिर इसी प्रकार ख में ऊपर जीरो, बीच वाले में दो, नीचे वाले में सात। अगले ग में जीरो, नीचे छः और नौ, घ में एक और नीचे नौ और जीरो। इसी प्रकार अगला है, अमित के पास नौ सौ रुपये हैं, उसने तीन सौ पैंतालीस रुपये अपने दोस्त को दे दिए, तो अमित के पास कितने से रुपये शेष बचे? तो नौ सौ में से तीन सौ पैंतालीस घटा देंगे, कितने बचे? पाँच सौ पचपन। इसी प्रकार सुमन हर रोज़ सुबह तीन सौ मीटर शाम को चार सौ चालीस मीटर चलती है, तो एक दिन में कितने मीटर चलती है? दोनों को जोड़ देंगे, सात सौ चालीस मीटर। अगला है, दी गई संख्याओं का प्रयोग करके जोड़ का इबारती प्रश्न बनाना है। तो हम बोल सकते हैं राम के पास दो सौ तीस रुपये थे और श्याम के पास दो सौ रुपये, तो बताइए दोनों के पास कितने रुपये थे? दोनों को जोड़ देंगे, कितना आ जाएगा? चार सौ तीस। अब हमें प्रश्न बनाना है तो हमने प्रश्न बना दिया है, उत्तर क्या हो जाएगा? चार सौ तीस। अगला देखिए, दी गई संख्याओं का प्रयोग करके घटाव कर इबारती प्रश्न बनाना है। तो सीमा के पास पाँच सौ साठ रुपये, उसने तीन सौ पैंतीस रुपये खर्च कर दिए, बताइए उसके पास अब कितने रुपये शेष बचे? तो ये इसका इबारती प्रश्न हो जाएगा। ये था आंकड़ा नंबर दस। अब हम करेंगे कार्यपत्र नंबर इकतीस, जो कि पेज नंबर पैंतालीस पर है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न नंबर एक से। दिए गए चित्र में जो डिब्बा है उसमें कितने लड्डू हैं? सोलह लड्डू हैं। गुना के रूप में कैसे लिख सकते हैं? चार गुना चार को। अगला देखिए, अट्ठारह कंचों के दो दो के समूह बनाने हैं और चित्र द्वारा दर्शाना है और कुल कितने समूह हैं बना बताना है। तो देखिए नौ समूह बनेंगे, कुल समूह कितने हो जाएंगे? नौ। और चित्र द्वारा हमने दर्शा दिया है दो दो के जोड़े नौ बार लिखने हैं आपको। अगला प्रश्न है, यदि एक चूहा एक छलांग में दूसरे अंक पर कूदता है तो बताइए बारह छलांग बाद वह कितनी पे पहुंचेगा? पहले एक से दो पे गया, इसी प्रकार आप बारह छलांग काउंट करेंगे तो वह तेरह पे पहुंचेगा। अगला देखिए हल करना है।
उदाहरण है, उदाहरण दे रखा है तो इसी प्रकार से हमें नीचे हल करने छः गुना पचास क्या हो जाएगा? पचास को लिख देंगे पाँच गुना दस, छः गुना पाँच तीस हो जाएगा, तीस गुना दस तीन सौ। इसी प्रकार छः साठ को लिख देंगे छः गुना दस, फिर नौ और छः को गुना कर देंगे चौवन, उसको दस से गुना कर देंगे पाँच सौ चालीस। इसी प्रकार नब्बे को नौ गुना दस, आठ और नौ बहत्तर बहत्तर गुना दस सात सौ बीस। इसी प्रकार पैंतालीस पाँच गुना नौ, पाँच गुना नौ पैंतालीस गुना दस हो जाएगा साढ़े चार सौ। अगला देखिए, चित्रों में जो मूल्य के आधार पर पूछे गए प्रश्नों को हल करना है। पाँच तालों की कीमत, एक ताले की कीमत चालीस है तो पाँच की कितनी हो जाएगी? पाँच गुना चालीस मतलब कि दो सौ। दो जग, एक जग की कीमत पचहत्तर तो दो की डेढ़ सौ। तीन किताब की कीमत, एक किताब की कीमत तीस है तो तीन की कितनी हो जाएगी? तीन गुना तीस नब्बे। तो ये था बच्चों हमारा आज का सेशन, जिसमें हमने आकलन नंबर नौ, सॉरी, दस और कार्यपत्रक नंबर इकतीस किया है। तो जुड़े रहिए चैनल से, धन्यवाद।